सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। Devoleena bhattacharjee ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि वो ऐसे बिजनेसमैन को डेट कर रही हैं जिनका शोबिज़ से कोई ताल्लुक नहीं है, और ये भी कि वो 2022 में शादी कर लेंगी। लेकिन जब इस साल उनसे शादी के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि पिछले कुछ सालों से पेंडेमिक की वजह से हमारे कुछ काम, कुछ प्रोजेक्ट्स अधूरे रह गए हैं, जिसके लिए हमें कुछ वक्त चाहिए है। वो भी अपने काम में मसरूफ़ हैं और मैं भी अपने प्रोफेशनल कमिटमेंट्स में घिरी हुई हूँ। Devoleena bhattacharjee ने बात करते हुए कहा कि मैं जानती हूँ कि मैं इस साल शादी के लिए बहुत ज़्यादा पुरजोश थी, लेकिन हमने अभी तक शादी के बारे में नहीं सोचा है। Devoleena bhattacharjee ने कहा, मैं अभी अपना फोकस अपने काम पर रखना चाहती हूँ और बिग बॉस से हुई इंजरी से भी मैं अभी तक ठीक नहीं हो सकी। Devoleena से जब उनके रिलेशनशिप के बारे में पूछा गया तो उन्होंने बताया कि अब तक हमारे रिलेशनशिप बिल्कुल ठीक हैं और उम्मीद है कि चीज़ें जल्द ही अपनी जगह पर आ जाएंगी। बात सिर्फ ये है कि हमारे पास अभी वक्त की कमी है और ये कि हम इस वक्त अपने लिए थोड़ा वक्त निकाल रहे हैं और जैसे ही हम अपने काम से सेटल डाउन होंगे तभी हम शादी के लिए तैयार हो जाएंगे। Devoleena ने यह भी कहा कि शादी जब भी होगी बहुत ही धूमधाम से होगी। इसी तरह की और नई-नई अपडेट्स हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर भी करें।